नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में तमाम बड़ी भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। इसके अलावा नई TGT PGT शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए PET और दरोगा भर्ती को लेकर। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से तमाम उन सटीक जानकारियों के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करेंगे सबसे बड़ी अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है रेलवे के अंदर लगभग छः लाख भर्तियों के बारे में। हालांकि रेलवे के अंदर बड़ी संख्या में भर्तियां तो आती हैं, लेकिन क्या वो तय समय के अंदर पूरी हो पाती हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि आरआरबी एनटीपीसी की जो आप सभी की भर्ती निकाली गई थी उसको काफ़ी लंबा समय हो चुका है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 2019 के अंदर आप सभी के आवेदन लिए गए थे और अभी तक भर्ती पूरी नहीं हुई है। इसके अलावा ग्रुप डी के अंदर भी एक करोड़ से ज़्यादा आवेदन देखने के लिए मिले और परिणाम ये है कि आज तक उसकी परीक्षा आप सभी को देखने के लिए नहीं मिली है। भर्ती तो क्या होगी, लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए रेलवे के अंदर छः लाख नई भर्तियों के बारे में जानकारी देखने के लिए मिलती है, जिसको आप सभी यहाँ से भी देख सकते हैं। अगर बात की जाए तो छः लाख से ज़्यादा सेल्समैनों की जो भर्ती है वो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। ये ऐसी जानकारी देखने के लिए मिली है केंद्र सरकार के माध्यम से। केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण योजना की अगर बात की जाए, एक स्टेशन एक उत्पादन के तहत देश भर में अगर बात की रेलवे के माध्यम से सात हज़ार से ज़्यादा अधिक रेलवे स्टेशन पर छः लाख से ज़्यादा लोगों की सेल्समैन की जो नौकरी है वो आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। रेलवे ने इस बाबत में अपनी जो नीति है वो तैयार कर दी है। जारी नीति में कहा गया है कि प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर योजना के तहत कम से कम दो स्थायी स्टॉल खोले जाएंगे। इसमें प्रत्येक शिफ्ट में कम से कम दो यहाँ से सेल्समैन आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे। रेलवे बोर्ड के सदस्य की अगर बात की जाए तो बीस मई को सभी जोनल रेलवे महाप्रबंधक को इसके अलावा वोकल FOR लोकल को बढ़ावा देने के लिए यहाँ से दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके बारे में और भी तमाम जानकारी आप सभी के सामने लिखी हुई है। यहाँ बताया जाता है कि पंजीकरण करने के लिए एक हज़ार रुपये जमा करने होंगे। योग्य उम्मीदवार रेलवे के संबंधित डिवीजन ONLINE अपना आवेदन भेज सकेंगे। इसके अलावा स्टेशन मास्टर के कमरे के बाहर इनमें जो बॉक्स होगा जिसमें वह अपना आवेदन डाल सकेंगे। आवेदन करने के लिए बड़ी संख्या रेलवे के माध्यम से हमेशा ली जाती है, जो कि विवादों का घेरा बनी रहती है। छः लाख यहाँ से आवेदन की बात की, मतलब छः लाख भर्तियों की बात कहकर एक हज़ार रुपये आवेदन फीस वसूल ली जाएगी आप सभी से। फिलहाल क्या होगा ये भविष्य में आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में आने वाली नई TGT PGT शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि नई TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर शासन स्तर से, इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के स्तर से लगातार यहाँ से कार्रवाई की जा रही है। चयन बोर्ड की तरफ से तेईस, चौबीस और पच्चीस तारीख को तीन दिन पोर्टल खोलकर रिक्त पदों की सूचना को सत्यापित किया जा रहा है। उसके बाद में नई शिक्षक भर्ती आने की एक उम्मीद आप सभी के सामने निकल कर आ रही है। उसी को लेकर आप सभी जानते हैं कि चयन बोर्ड के माध्यम से कल की तारीख में छात्रों को समय दिया गया था मुलाकात करने के लिए। छात्र नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर मिलने वाले थे, उसी क्रम में कल की तारीख में मुलाकात नहीं देखने के लिए मिल सकी। लेकिन एक बार फिर से यहाँ से चेयरमैन के माध्यम से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अध्यक्ष बी एस कुमार की तबीयत ठीक न होने के कारण सोमवार को प्रतियोगी छात्रों की मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन एक बार फिर से मंगलवार को बुलाया गया है और एक बार फिर से यहाँ से साढ़े ग्यारह बजे मुलाकात आपको देखने के लिए मिलेगी। और उम्मीदें ज़्यादा हैं कि आज की तारीख में छात्रों को एक बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, क्योंकि हाल ही में जब सीएम योगी के माध्यम से आदेश दिया गया था नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए और भी तमाम भर्तियों को लंबित हैं उनको पूरा करने के लिए, तो यहाँ से चयन बोर्ड के माध्यम से प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। उसी को आधार बनाते हुए चयन बोर्ड के माध्यम से लगभग 7,200 पदों के रिक्त पदों की यहाँ से जानकारी को सत्यापन करने को लेकर भी आदेश जारी कर दिए गए थे। अब देखना होगा कि चयन बोर्ड के माध्यम से कब तक विज्ञापन जारी किया जाता है। जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि अधिकारियों के स्तर से लगातार नई भर्ती के बारे में काम किया जा रहा है। जैसे ही चयन बोर्ड के अंदर यहाँ पे नए सदस्यों की नियुक्ति होती है, नई शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया में आपको तेजी देखने के लिए मिलेगी। बाकी आज की तारीख में होने वाली मुलाकात काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी 7200 नई TGT PGT भर्ती के विज्ञापन के लिए। लेकिन इसी बीच बहुत सारे छात्रों के मन में और भी तमाम सवाल देखने के लिए मिलते हैं कि क्या 7200 पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। तो ये जो 7200 पद देखने के लिए मिले, ये अधियाचन मिला है और आमतौर पर जितने पदों पर अधियाचन मिलता है उतनी ही पदों पर भर्तियाँ आपको देखने के लिए मिलती हैं। लेकिन यहाँ पर एक और मामला लटका हुआ है, आप सभी जानते हैं, जो कि संबंधित है तदर्थ शिक्षकों के बारे में। तदर्थ शिक्षकों के लगभग आप जानते हैं कि 2020 के अंदर 2000 के बाद से जितने भी तदर्थ शिक्षकों की नियुक्ति प्रबंध तंत्रों के माध्यम से की गई थी, वो सभी नियुक्तियां यहाँ से रद्द कर दी गई थी अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट का आदेश। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे तदर्थ शिक्षक हैं जो कि यहाँ पे कहीं ना कहीं विद्यालयों के अंदर पढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं और इसके पीछे जो मिली भगत है वो हम कह सकते हैं कि प्रबंध तंत्र की या फिर अगर बात की जाए अधिकारियों की, जिसके चलते अभी तक सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर अमल देखने के लिए नहीं मिला है। अगर हम बात करें तो 7000 से ज़्यादा ऐसे तदर्थ शिक्षक हैं जिनको वेतन मिलता है, 22,000 से ज़्यादा ऐसे तदर्थ शिक्षक हैं जिनके यहाँ से वेतन रोके जाने को लेकर आदेश जारी कर दिए गए हैं। अगर चयन बोर्ड यहाँ से चाहे तो इन सभी तदर्थ शिक्षकों के वेतन के साथ साथ आगामी समय के अंदर रिक्त पदों को जोड़कर नई भर्ती का विज्ञापन जारी कर सकता है, क्योंकि ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने भी आदेश दिया था। लेकिन अगर बात की जाए 19 तारीख को हाल ही में हुई बैठक के अंदर शासन की तरफ से दिशा निर्देश दिए गए थे कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार जितने भी तदर्थ शिक्षक 2000 के बाद में नियुक्त हुए हैं उन सभी के पहले वेतन को रोक दिया जाए। वेतन को रोके जाने के बाद में फिर उसके बाद रिक्त पदों की जानकारी मांगी जाएगी और अगर प्रबंध तंत्रों के माध्यम से सही तरीके से काम किया गया तो लगभग 22,000 पदों की जानकारी भी आप सभी के सामने निकल सकती है। लेकिन ये होगा तभी जब यहाँ से चयन बोर्ड या फिर अधिकारियों की तरफ से या फिर शासन की तरफ से कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि इससे पहले भी जब अधियाचन मांगे गए थे तब भी तदर्थ शिक्षकों के खाली पदों को इसके अंदर नहीं जोड़ा गया था। यही वजह है कि नई TGT PGT शिक्षक भर्ती के अंदर पदों की संख्या लगातार कम देखने के लिए मिल रही है। अब एक बार फिर से शासन के माध्यम से आदेश तो जारी किए गए हैं कि सभी तदर्थ शिक्षकों के वेतन को रोक दिया जाए और उसके बाद में नई भर्ती का विज्ञापन जारी हो। अगर ऐसा होता है तो 22,000 पद भी यहाँ पे आप सभी को मिल सकते हैं, लेकिन ये होगा तभी जब शासन की तरफ से कार्रवाई होगी।
लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बीएड बनाम बीटीसी की लड़ाई के बारे में। आप सभी जानते हैं कि बीएड बनाम बीटीसी का जो मामला है वो उत्तर प्रदेश, राजस्थान और भी अलग अलग राज्यों के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। कई राज्यों की तरफ से बीएड को शामिल किया गया है। दिल्ली, इसके अलावा अगर बात की हिमाचल प्रदेश, इसके अलावा अगर बात की और भी बहुत सारे राज्य हैं, लेकिन कई राज्यों के माध्यम से बीएड को बाहर कर दिया गया है। और इसके पीछे की सबसे बड़ी गलती एनसीटीई की है, क्योंकि नियम बनाते समय एनसीटीई को इस प्रकार के नियमों में संशोधन करना चाहिए था, जिससे कि बाद में छात्रों का भविष्य खराब नहीं होता। लेकिन अब जब हो चुका है उसके बारे में आप जानते हैं कि मामला सुप्रीम कोर्ट जा चुका है। राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से जब बीएड अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया गया, एनसीटीई की अधिसूचना को रद्द कर दिया गया, तो उत्तर प्रदेश के अंदर भी अभ्यर्थी हाईकोर्ट में चले गए। जब उत्तर प्रदेश में अभ्यर्थी पहुंचे तो वहां पर रिजल्ट के ऊपर रोक लगा दी गई। परिणाम को रोकने के साथ साथ उनके माध्यम से कहा गया कि प्रमाण पत्र जारी नहीं किए जाएंगे। अब यहाँ से सबसे बड़ा सवाल ये है कि उत्तर प्रदेश के अंदर बीएड और बीटीसी की लड़ाई के चलते कहीं ना कहीं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के जो विज्ञापन की प्रक्रिया थी या फिर इसका जो अभियान था वो पीछे पूरे तरीके से पीछे पिछड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। उसकी वजह कहीं ना कहीं बीएड बनाम बीटीसी के लिए लगा हुआ केस है। जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में पंद्रह मई को एक ट्विटर वार देखने के लिए मिला था। उस समय भी बीएड बनाम बीटीसी की सुनवाइयाँ चल रही थी, लेकिन वहाँ पे दो लाख से ज़्यादा ट्वीट हो गए थे। जब से पंद्रह तारीख के बाद से सुप्रीम हाईकोर्ट के माध्यम से सोलह तारीख को आदेश दिया गया, उसके बाद अब तक अगर बात की जाए ना तो किसी ने शिक्षा मंत्री से मुलाकात करके नई शिक्षक भर्ती की मांग की है, ना ही अभ्यर्थियों के माध्यम से किसी प्रकार के धरना प्रदर्शन की योजना की जा रही है और ना ही अभ्यर्थियों के माध्यम से ट्विटर पर किसी प्रकार की एक अभियान की शुरुआत की जा रही है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बीएड बनाम बीटीसी की लड़ाई के चलते कहीं ना कहीं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर जो अभियान शुरू होने वाले थे वो भी पूरे तरीके से पिछड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि एक तरफ पहले से ही सरकार नई शिक्षक भर्ती को लेकर लगातार नेगेटिव बयान देती हुई दिखाई दे रही थी। शिक्षा मंत्री से पूछा जाता था, उनके माध्यम से कहा जाता था कि हमारे पास किसी प्रकार का कोई भी प्रस्ताव नहीं है। सरकार की तरफ से शिक्षक भर्ती सत्रह हज़ार की घोषणा तो की गई थी, लेकिन उसके बारे में सरकार ने कोई काम नहीं किया। उम्मीदें थी कि छात्रों के माध्यम से धरना प्रदर्शन की तरफ करके सरकार के ऊपर दबाव बनाकर शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी किया जाएगा, लेकिन पंद्रह मई के बाद से लगभग दस दिन का समय बीत जाने के बाद नई शिक्षक भर्ती का मुद्दा पूरे तरीके से कहीं ना कहीं अगर बात की ना सोशल मीडिया पे दिखाई दे रहा है, ना ही ज़मीनी स्तर पर और ना ही किसी मंत्री अधिकारी के साथ मुलाकात करके इस मुद्दे पर जानकारी मांगी गई है। आगे क्या होगा ये भविष्य के गर्त में छुपा हुआ है, लेकिन बीएड बनाम बीटीसी की लड़ाई के चलते नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी पीछे पिछड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी आप क्या कहते हैं कमेंट करके अवश्य बताएं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है PET को लेकर। आप जानते हैं कि PET के अंदर फिक्स कट ऑफ की मांग के बारे में तमाम याचिका हाईकोर्ट के अंदर लगी हुई हैं, जिसको लेकर अलग अलग प्रकार की सुनवाइयाँ जारी हैं।
ऐसे में एक और सुनवाई होने वाली जिसके अंदर पीईटी के अंदर एक फिक्स कट ऑफ जारी करने की मांग की गई है। यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए ये याचिका दाखिल की गई थी आप सभी के सामने 19 पाँच 2022 को और 26 मई 2022 को इसकी सुनवाई होने वाली है। और ये जो याचिका है इसके अंदर सभी के लिए ऐसा था, क्योंकि पिछली जो याचिका आपको देखने के लिए मिली थी वो कॉमन कट ऑफ की नहीं थी, वो सिर्फ पीएच अभ्यर्थियों की थी। लेकिन ये जो याचिका है वो सभी के लिए एक कट ऑफ की मांग की गई है कि जैसे कि टेट के अंदर होता है, सी टेट के अंदर होता है, ऐसे ही PET के अंदर देखने के लिए मिले। जो भी अभ्यर्थी पीईटी में क्वालिफाई किए हैं उनके लिए कट ऑफ लगाई जाए और उसके बाद में लेखपाल या फिर अन्य भर्तियों के अंदर अभ्यर्थियों को बैठने का मौका दिया जाए। उसी को लेकर आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है कि अगली जो सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी वो 26 मई को होगी। पहली सुनवाई में ज़्यादातर यही देखने के लिए मिलता है कि आयोग से या फिर सरकार से जवाब मांगा जाता है। आयोग और सरकार अपने जवाब को दाखिल करने के बाद में फिर इस मुद्दे पर आपको फैसला देखने के लिए मिलेगा। और ये लेखपाल भर्ती के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभ्यर्थियों के माध्यम से लेखपाल भर्ती के लिए ही यहाँ पर याचिका को दाखिल किया गया है। अगली जो सुनवाई होने वाली वो 26 तारीख को होगी। जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित दरोगा भर्ती के अंदर, जैसा कि आप जानते हैं कि दरोगा भर्ती के अंदर आए दिन नई नई गिरफ्तारियां आपको देखने के लिए मिल रही हैं। गड़बड़ी करने वाले अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। एक बार फिर से आपको देखने के लिए मिलेगा कि 11 अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके अलावा 60 से ज़्यादा जो याचिकाएं वो खारिज कर दी गई हैं। ये याचिकाएं किसकी हैं आपको पता होना चाहिए कि रोज़ आप सभी के सामने गिरफ्तारी हो रही है, उनको जेल भेजा जा रहा है। अब जब वो जेल भेजे जा रहे हैं तो उनको कहने की जमानत की मांग की जा रही है। जमानत को लेकर अब तक कोर्ट के अंदर 60 से ज़्यादा याचिकाएं दाखिल कर दी गई हैं, लेकिन कोर्ट के माध्यम से किसी भी याचिका पर अभी तक विचार नहीं किया गया है। मामला संबंधित है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर सीधी भर्ती के लिए दो हज़ार इक्कीस में कराई गई ONLINE लिखित परीक्षा के अंदर अनुचित साधन का प्रयोग करते हुए 11 अभ्यर्थी को सोमवार को गिरफ्तार कर लिया गया। जब इतनी गिरफ्तारियां कर ली गई हैं तो शासन क्यों हाथ पर हाथ रख के बैठा हुआ है? विचार करने की आवश्यकता है कि भर्ती के अंदर कितने बड़े स्तर पर धांधली और भ्रष्टाचार देखने के लिए मिला है। और इसके अंदर जो छात्रों की मांग है कि एस I की, एस I T की जाँच होनी चाहिए, उसके बाद में जो भी फैसला हो वो कहीं ना कहीं मंजूर होगा, उसके बारे में विचार करने की आवश्यकता है।